नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक न्यू Video में। आज की Video में बात करेंगे Pulsar NS 160 BS6 and Apache 164 V BS6 के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि दोनों ही 160 सीसी सेगमेंट की बाइक है, लेकिन दोनों बाइक के अंदर आपको अलग अलग फीचर्स मिलता है। तो दोस्तों, आप में से जो भी सोच रहे हैं कि इन दोनों बाइक में से कौन सा बाइक खरीदना चाहिए, तो आप इस Video को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि इन दोनों बाइक की प्राइस और फीचर्स कंपेयर करके देखेंगे कि इन दोनों बाइक में से बेस्ट बाइक कौन सा है और आपको कौन सा बाइक खरीदना चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कलर ऑप्शन की। पल्सर के अंदर आपको फिलहाल तीन कलर ऑप्शन मिलेगा, जो है sapphire blue, fossil grey and oil red. और दूसरी तरफ apache के अंदर भी आपको तीन कलर ऑप्शन मिलेगा, एक है रेड, दूसरा है ब्लैक और तीसरा है ब्लू। फीचर्स की बात करें तो पल्सर के अंदर इंजन मिलेगा 160.3 सीसी का single cylinder DTSI SOHC oil cool fuel injected engine, जहां पर पावर फिगर्स की बात करें तो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करेगा 70.2 PS जो है 9000 आरपीएम के साथ, और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करेगा 14.6 एनएम का जो है 7250 आरपीएम के साथ। और दूसरी तरफ apache के अंदर इंजन मिलेगा 159.7 सीसी का single cylinder SI oil cool fuel injected engine, जो आता है जीटीटी टेक्नोलॉजी के साथ, जहां पर पावर फिगर्स की बात करें तो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करेगा 16 पीएस का जो 8250 आरपीएम के साथ, और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करेगा 14.1 एनएम का जो है 7250 आरपीएम के साथ। मतलब आपको ज्यादा पावर एंड टॉर्क मिलेगा पल्सर NS160 के अंदर। ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो पल्सर की फ्रंट साइड में आपको मिलेगा 260 mm का डिस्क ब्रेक, रियर साइड में आपको मिलेगा 230 mm का डिस्क ब्रेक, उसके साथ ही सिंगल चैनल एबीएस। और दूसरी तरफ apache के अंदर आपको वेरिएंट के हिसाब से ब्रेकिंग सिस्टम मिलेगा, जहां पर ड्रम वेरिएंट की बात करें तो इस वेरिएंट की फ्रंट साइड में आपको मिलेगा 270 mm का डिस्क ब्रेक और रियर साइड में आपको मिलेगा 130 mm का ड्रम ब्रेक, उसके साथ ही सिंगल चैनल एबीएस। और डिस्क वेरिएंट की बात करें तो इस वेरिएंट की फ्रंट साइड में आपको मिलेगा 270 mm का डिस्क ब्रेक और रियर साइड में आपको मिलेगा 200 mm का डिस्क ब्रेक, उसके साथ ही सिंगल चैनल एबीएस। मतलब दोनों बाइक के अंदर आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलता है। सस्पेंशन की बात करें तो पल्सर की फ्रंट साइड में आपको मिलेगा टेलीस्कोपिक फॉर्क और रियर साइड में आपको मिलेगा नाइट्रोक मोनोशॉक। और दूसरी तरफ apache की फ्रंट साइड में आपको मिलता है टेलीस्कोपिक फॉर्क और रियर साइड में आपको मिलता है मोनोशॉक। टायर की बात करें तो पल्सर की दोनों साइड में आपको मिलेगा ट्यूबलेस टायर, जिनमें फ्रंट टायर का साइज है 90 बाई 90 जो आता है 17 इंच अलॉय व्हील के साथ, और रियर टायर का साइज है 120 बाई 80 जो आता है 17 इंच अलॉय व्हील के साथ। और दूसरी तरफ apache की बात करें तो इस बाइक की दोनों साइड के अंदर भी आपको ट्यूबलेस टायर मिलेगा, जिनमें फ्रंट टायर का साइज है 90 बाई 90 जो आता है 17 इंच अलॉय व्हील के साथ, और रियर टायर का साइज है 130 बाई 90 जो आता है 17 इंच अलॉय व्हील के साथ। बाइक डायमेंशन एंड वेट की बात करें तो पल्सर की ओवरऑल लेंथ है 2017 mm का, ओवरऑल विड्थ है 803 mm का, ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलेगा 177 mm का, और इस बाइक की जो वेट है 151 केजी। और दूसरी तरफ apache की बात करें तो इस बाइक की ओवरऑल लेंथ है 2035 mm का, ओवरऑल विड्थ है 790 mm का, ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलेगा 180 mm का, और इस बाइक की वेट है 149 केजी। मतलब वेट के मामले में हल्का बाइक है apache 164 भी, उसके साथ ही ग्राउंड क्लियरेंस आपको ज्यादा मिलेगा apache 164 भी के अंदर। माइलेज की बात करें तो Pulsar NS 160 six इस बाइक की माइलेज के बारे में अभी भी कुछ पता नहीं चला है, लेकिन बी एस फोर में इस बाइक का माइलेज था अराउंड 45 किमी पर लीटर की, जो बी एस सिक्स के अंदर आपको थोड़ा ज्यादा मिलेगा। और दूसरी तरफ apache की बात करें तो इस बाइक की एवरेज माइलेज है 50 किमी पर लीटर की, जो अपनी राइड के हिसाब से कम और ज्यादा हो सकता है। और इन सभी के अलावा एडिशनल फीचर्स की बात करें तो पल्सर के अंदर आपको मिलेगा halogen head lamp, LED tail lamp, LED pilot lamp, twelve litre fuel tank, semi digital console, five speed gear box. और दूसरी तरफ apache 160 के अंदर आपको मिलेगा LED DRL, LED head lamp, LED tail lamp, full digital instrument cluster, twelve litre fuel tank, five speed gear box. Pricing की बात करें तो पल्सर के अंदर आपको फिलहाल एक ही वेरिएंट मिलेगा जिसका प्राइस है one lakh four thousand rupees ex showroom. और दूसरी तरफ apache की बात करें तो इस बाइक के अंदर आपको दो वेरिएंट मिलेगा, जहां पर ड्रम वेरिएंट का प्राइस है वन लाख रुपीज एक्स शोरूम और डिस्क वेरिएंट का प्राइस है one lakh three thousand rupees ex showroom. मतलब apache 160 के अंदर आपको जो डिस्क वेरिएंट मिलता है उसका प्राइस Pulsar NS160 से 1000 कम है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग समझ गए होंगे कि प्राइसिंग एंड फीचर्स के हिसाब से इन दोनों बाइक में से बेस्ट बाइक कौन सा है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है इन दोनों बाइक के बारे में, और आप मुझे Comment बॉक्स में बताइए कि आपको क्या लगता है इन दोनों बाइक में से बेस्ट बाइक कौन सा है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर Comment जरूर कीजिए, उसके साथ चैनल को Subscribe भी कीजिए। तो दोस्तों Thanks For Watching.